तो hi guys, welcome to new way channel. तो फ्रेंड्स, आज जो है हम vivo v20 के कुछ ऐसे क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे जो कि आप लोगों ने ही मेरे से पूछे हैं। और vivo v20 के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो है वीडियोस मैंने तीन चार वीडियोस अपलोड किए हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस हैं, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हैं। उनको अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हो, चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा आपको और प्ले लिस्ट पे भी लिंक मिल जाएगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, और वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए, जैसे ऐसे ही आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आगे मिलती रहेंगी। चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। तो गाइस, सबसे पहले आपको बता दूं, यहाँ पर जो है लोगों ने सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये पूछा है कि vivo v20 का फिंगरप्रिंट कितना फास्ट है। तो यहाँ पर जो है मैं आपको एक बार फिंगरप्रिंट चेक करवा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं जो है एक बार इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट में हाथ रखूँगा और देखना कितनी जल्दी ये जो है अनलॉक होता है। तो यहाँ पर मैंने रखा हाथ और ये अनलॉक हो गया। तो आपने देखा एक बार और मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखा आपने कितने जल्दी ये अनलॉक हो जाता है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट्स जो होते हैं ना, वो थोड़ा सा आपको एक्यूरेट नहीं लगते, मतलब कि जो है ऑन होने में थोड़ा सा टाइम लेता है, देख सकते हो आप। लेकिन जो फिजिकल फिंगरप्रिंट होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट होते हैं इससे। तो ये जो है ठीक है, प्रीवियस जनरेशन से काफ़ी ज़्यादा फास्ट लगेगा आपको इसका फिंगरप्रिंट vivo v20 में। नेक्स्ट क्वेश्चन जो काफ़ी लोगों ने मेरे से पूछा है वो है Face Unlock का। यहाँ पर जो Face Unlock है उसका स्पीड आपको कैसा देखने को मिलता है वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले जो है इसको हम सेट कर लेंगे। इसको सेट करने के लिए आपको सिक्योरिटी फेस, फेस के अंदर आपको जो है जाना पड़ेगा, अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा। तो पासवर्ड डालने के बाद आपको जो है यहाँ पे स्टार्ट टू ऐड करना है, फिर परमिशन दे देनी है इसको और अपना फेस जो है डिटेक्ट करेगा ये। तो मैं एक बार फेस डिटेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने कर लिया। एक बार जो है अब सेट करके देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने जैसे ही रखा और ये अनलॉक हो गया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्लाइड करना पड़ता है, लेकिन स्लाइड को अगर आपको हटाना है तो फेस पे जाके अपना पासवर्ड डालिए। और इसमें जो है आपको देख सकते हो stay on lock screen after unlocking को आपको बंद कर देना है। करने के बाद आपको अब जो है जब भी आप फ़ोन की तरफ देखेंगे तो वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। जैसे ही मैं बराबर बटन को दबाऊंगा ये अनलॉक हो जाएगा, देख सकते हो आप। तो मैंने फिंगरप्रिंट तो कहीं से लगाया नहीं है, बस डायरेक्टली आप देख सकते हो जैसे ही मैं फ़ोन की तरफ देखूंगा, जैसे मैंने इसको ऑन किया, मैंने देखा और ये अनलॉक हो गया। तो आप देख सकते हो कितने जल्दी ये फास्टली ओपन कर देता है इसको। तो ये चीज़ जो है Face Unlock जो है काफ़ी ज़्यादा फास्ट है इसका। थर्ड चीज़ है Notification light. काफ़ी लोग जो है Notification light के बारे में पूछ रहे थे कि इसमें Notification light देखने को मिलती है कि नहीं। तो जी हाँ, यहाँ पे आपको कोई भी फिज़िकल Notification light नहीं देखने को मिलती, लेकिन इसमें आपको जो है एम्बिएंट लाइट देखने को मिलती है और साथ ही साथ आपको always on display भी देखने को मिलता है। Always on display आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको जो देखने को मिलता है वो चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाती है। और जो है यहाँ पे एम्बिएंट लाइट का भी ऑप्शन मिलता है, वो वीडियो जो है मैंने अलग से बनाया हुआ है, आप जो है आई बटन में देख सकते हो, उसके बारे में मैंने बताया हुआ है कि एम्बिएंट लाइट कैसी दिखती है इसकी, तो वो चीज़ आप देख लेना वहाँ पे जाके। तो यहाँ पे जो है आपको दोनों ही ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन कोई भी आपको फिजिकल Notification light नहीं मिलती। चार्जिंग के टाइम पे भी ये जो है स्क्रीन ऐसी ही ऑन रहती है, कोई भी आपको लाइट देखने को नहीं मिलेगी। फोर्थ चीज़ है File Manager. तो यहाँ पर आपको इनबिल्ट कोई भी File Manager देखने को नहीं मिलता, ओनली आपको गूगल फाइल्स जो है आपको देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे कोई भी आपको File Manager नहीं मिलता जैसे कि आपको वीवो के प्रीवियस फ़ोन्स में देखने को मिलता था, जो कि गूगल फाइल्स के नाम से आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने File Manager इंस्टॉल किया हुआ है। तो ये जो है वीवो का ओरिजिनल File Manager है और अगर आपको इसको इंस्टॉल करना है, इसका टोटल प्रोसीजर मैंने आपको बताया है। विदाउट रूट आप जो है इसको इंस्टॉल कर सकते हो अपने फ़ोन में। तो उसके लिए आप जो है आई बटन में या लिंक डिस्क्रिप्शन में या पिन कमेंट में है, आप उस वीडियो को चेक कर लीजिए। उसमें मैंने टोटली प्रोसीजर बताया आप कैसे जो है vivo v20 में आप जो है File Manager इंस्टॉल कर सकते हो वीवो के ओरिजिनल File Manager को। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा वीडियो फ्रेम रेट। तो यहाँ पर जो है वीडियो में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आए थे लोगों के कि रियर कैमरे में और फ्रंट कैमरे में आपको कौन-कौन से वीडियो के जो है रेजोल्यूशन देखने को मिलता है और फ्रेम रेट देखने को मिलता है। तो यहाँ पे अगर मैं जाता हूँ और मोशन आई ऑटो फोकस को जो है अगर आप अनेबल रखते हो तो वीडियो ओनली आपकी टेन एटी पी जो है थर्टी एफ पी एस पे ही रिकॉर्ड होती है और फिफ्टी एफ पी एस का आपको ऑप्शन मिलता है। और अगर मैं मोशन ऑटो फोकस को बंद कर दूँ तो फिर आपको टेन एटी पी और आप जो है यहाँ पे फिफ्टी एफ पी एस पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक जो है आप वीडियो नहीं रिकॉर्ड कर सकते, सिर्फ ten eighty P fifty F P S और जो है फोर के थर्टी एफ पी एस पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। अगर आपको सिक्सटी एफ पी एस पे जो है रिकॉर्ड करना है तो आपको Video Resolution या तो टेन एटी पी या फिर सेवन ट्वेंटी पी में रखना पड़ेगा। साथ ही बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट कैमरा के लिए आपको सेटिंग्स में जाना है। फ्रंट कैमरा में आपको सिर्फ ten eighty P thirty F P S का ही ऑप्शन मिलता है बाय डिफ़ॉल्ट। यहाँ पे आप देख सकते हो ten eighty P thirty F P S का ऑप्शन है और जो है यहाँ पे seven twenty P thirty, thirty F P S और फोर के थर्टी एफ पी एस। तो जो है वीडियो रिकॉर्डिंग में आपको कोई भी हायर रेजोल्यूशन या फ्रेम रेट नहीं मिलता, जैसे कि आपको फोर के सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा इसमें, तो वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है। साथ ही जो है यहाँ पर यही कुछ क्वेश्चंस थे जो आप लोगों ने पूछा है। और अगर आपको vivo v20 से रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए तो आप चैनल पे जो है कमेंट कर सकते हैं किसी भी वीडियो के नीचे, आपको फटाफट वीडियो मिल जाएगी उससे रिलेटेड टॉपिक पे। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए, आपको नए नए वीडियोस ऐसे ही मिलते रहेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।